जो रजोगुना है तो कसा उलखाईचा? त्याचा वेश कोंता याशुद्या बरका? सन्याशी, कपड़े आशुद्या, वारकरी कपड़े आशुद्या तो सत्वोगुनी के रजोगुनी अहंकार आसेलता सत्वगुन, समाधान मानता आसेलता सत्वगुन, और कायम खटपटके रजोगुन एकादी धर्मशाला वांदली पाईजेत मोठा यदनी केला पाईजेत मोठा सप्ता केला पाईजेत सतत गुंतला पाईजेत नगरेची रचावी नगर निर्मान केला पाईजेत जलासे निर्मावी जलासे निर्मान केला पाईजेत यह वनिकरन करनारे लोग एतना न्यानवारे लिए लेतना महावने लावावी निरंतर तरना जो काय ऐसा अचाट चंड घेवनी ठाके आत्म उद्धार बाजुला रहतो आत्म चिंतन बाजुला रहतो मगशे संगित लाप्रामने जन्ममृत्यू जरावया धी दुख दोश दिस्न बाजुला रहतो अणि इतका कामा मदे जातो साकाम कर्म मंड़की करना रहतो या कामाद फाइदा है त्या कामाद फाइदा है इतका पई साले लास तो तरे सुद्धा एक शब्द खुब सुद्धर ज्याना बराई सकता होय दुखा सकत गोड़ ये रजोगुनी मांचसे होय दुखा सकत गोड़ रजोगुनी मांसों जोड़ दुख सहन करूँ शकताद कुन इस करूँ शकत नेते हुए रजोगुनाचा परिणाब तैना ये इते फाइदाए मटलाना कष्ट सहन करालता है रहे चामचाईगेरी करतील पुड़ जातील भेटतील अनतना विचल आओ युदक कष्टका करता है महाराज कुछ पाने के लिए बहुत कुछ खोना पड़ता है आपना स्थेजी उवाख्या आएकुन जीजी रजोगुनी मान सास्ता हो ये दुखा सकत आणे किती पाइसा मिलालाना तरी तैन्ची भावना शिल्लक चास्ता मेरू पासोनी थोरे मेरू इतका जरी धनाल तरी कमी चे पने एका धारू ना उलगू मेरू इतका सोना जरेले डोंगरा इतका जरी सोनालाना ते कुठक उंतवाई चे लेके तेन्ची योजना चल्वास्ते करनार का है ये चा आणी रजोगूनी मान्चा सक्रात महत्वाचा लक्षने कदी बसलान शांत बसनारने मांडी आल्वील इकड़ा बगेल तिकड़ा बगेल ओर बगेल काईज नसलता आँ खाजोत बसल चंचलता रंजवन रंगलेल्या कोष्टे कड़े पाण रसिकता आसने रजोगूनाचे लक्षने नाई शांतता न्यान बढ़नी इस व्याख्यान करता नास्ते जिवात ते रंजवू जाने रजोगून जोए ना तो रंगदार है तेला शांतता आजेबात आउड़त ने घरात कुनी नसलता दुसरे जागरात ओन बशें काई कर्मत ने अलपर तुझा घर है ना कुनीज ने घर खायला उटता ता घर याचा आप्यास काई-काई-काई-पूर बगात भी स्वता आप्यास करनारे पोड़कर जाउन बसता तेला मंते इतनी उट मुनू तो आपला आई-कूर कशेवर चर्चे मुख्यमंत्री कोन होनार इराक मदे काई चले पकिस्तान मदे काई आरे तु कोन रजोगूनी मान्सची बढ़ण क्रिया सग्ड़ अभ्याहत आश्ते एक परिवर्तन होन यह जगात सग्ड़त आऊगड़े आणि तमो कुणी मान्सचा स्वभावेत किर्तनात निया कुटे ही निया जोफी सग्ड़त मुठी प्रिया कुटे ही निया तु निया ब्रह्मायू होई जे निदेलियाची आशी जे तेना मुडलतुला आमे एक कल्प प जात नहीं जोफ आली यहन तो नुपमा धिलेले अम्रुत ही परिनेगे जरी नियंदाली आम्रुत पेले दिलेना तेम थोड़ा थामजार जोबगी हुदे आणि भीतिदर्द आखावली अकाश्वरी यहो का पृत्वी पाताली जाओ ओठने हाँ भाव नुपजोने आरे गावल आग लागली गडबड जाली हाँ गुनाचा परिनामे माजा बोलनाचा उद्धिश वड़ा है कोंत्या ही मांसा ची तुमी निंदा करू नका हाँ त्या गुनाचा परिनामे तेला जोपेते हाँ त्या गुनाचा परिनामे कि तो चंचल है हाँ गुनाचा परिनामे कि तो ज्ञानाचा नी सुखाचा अभिमान बालोक तो तेरा छेड़का नी करू नकते हुए मढ़े महाराज तुमी यह मनताई पन परिणाम का है तीगान ना तीन प्रकर्च गुन प्राप्त होता सत्व गुनी मानू स्वर्गा मधे जातो रजोगुनी मनुष्य फुना मनुष्य जन्माले तो तमोगुनी मनुष्य जड़ वर्गाला तमोगुनाला जन्माले तो त्या गुनाचे परिणाम है और एक लक्षे ठेवा गुनांतर होत नहीं ते सत्रवयाद्यमादे सांगिते लेत गुनांतर होत नहीं रजोगुनी मानुसे मरे परिंद रजोगुनी जराणर। तासा बांधा तायर धलेत। या तीन शब्दाला अत्ताचा भाष्रे मदे डियेने मनतत। गुनसूत्र। तुमी जन्मा लेत अस्ताना आई अनि बाप यहंची गुनसूत्र एककत्र तालेला अस्तात। तुमाला अशा ठिकनी जन्मा मिलतो जिता तुमचा मुल्चा स्वभावास्त। सत्व गुनिया असेल ताहरी घरा मदे जन्मा लेल। वारकरे मदे जन्मा हील। त्यागी लोका मदे जन्मा हील। सत्व गुनिया असेल तर। जिता भजने, किर्तने, साुष्कारे त। मुनुन आपन वारकरी आ होत। याचा सुध्धा आपलेला अहंकार बालागन्याचा अधिकार नहीं पुरुव जन्मीच्य कर्मा। मुनुन आपन वारकरी झालो। पुणा निविन वारकरी जन्मा मिलायिला पाहिजे मुण पुणा हाज जन्मा वेवस्तित गेला पाहिजे हेला मनताथ, याज गुद्धाचा desapाई गर मुणुंतर यहां ता तुमाल का चाय आईए शांगयले पाहिजे आणी तुमाला मी न्यानोबराईचर यानी ब्रह्मदेवाचर तुल्ना करूँ around. ब्रह्मदेव अन्या करता है संभर जन्मा ब्राविनाचर लागता है, अने इंद्र होन्या करता है मिलिए अश्वमेदैयों लागता है, काश्रतम क्संपत्ते स्वर्गी चे. का शतेक जन्मा जन्मोनी ब्रह्म कर्मा करितोची ब्रह्मा आननो है ब्रह्म देवाचा आधिकार किती है शंबर जन्माचा शंबर जन्मा तो ब्रह्म देवो तो न्यानवराइंची भाषपाह कशित न्यानवराइंची एक कल्प एक कल्प चार युगा चास्तो भहुत कल्पा मजे कमी कमी तीन तरह, तीन कल्प, मधे तीन कल्पा मधे, प्रत्यक जन्मा मधे तप केल, आं त्यात तपला लाद नंउबार्णे रिनी थेो लग। माजिया सत्यवादा चे, तप वाचे केले भहुत कल्प, 12 हजार वर्षचा कलियूगा है, संबर जन्म ब्रामना चे गेरे करता है। स्व एक जन्म ब्रामना चे गरता है।। माजिया सत्यवादाचे थपो, वाचे केले बहुत कल्प, तया फड़ाचे महादवीप पातली प्रभो मनु जन्म आपले हता मद्या है, सत्योगुनी मानसाला तिथे जन्म मिलनार जितो तुम चकर्मे राहिलीली साथ दाती तुम शुरुवत होते रजोगुनी मानस तिता चर्मला जानार जिते इनी संपति सोटलीं जिते जास्ति जास्त दुख आसेल। रजोगुनी मानसाला दुख़च वाटत ने हो, आणि तमगुनी मानुस काही इस नको, जड़ जड़, चेतन चेतन, आग दी सोब्य भाषिस सांगाईचे मजे रेडा, रस्त्यात बसला समाधीच, टेंशन अज नही धला, कुटे जाओ जया, शान्त, काही बुद्धी चालत ने, विचार चालत ने, कही चालत ने, सस्तो गुनी, आणि परमार्थ येचा करता कराईचास्तो, गुणांतर होद गिला पाईचेत, इत परिंद अपलत ज्याना आलेले, येचा पूर्चा टपकाए, येचा पूर्चा टपकाए, आणि जाविडेस तुमी परिपक्लो हा श्रीगुरु आपोप तुम अले भिटवन तुमचा उधर करेले, हेच सगरविश रिगुरु, अमचा शरीर न जो गुनाचा अशेल, तमगुनाचा शेल, सत्म गुनाचा शेल, मा कही साधूल न शरीर नसतगाए, एचा मूल उत्तर गुनातीत शब्दा मद याले लेता साउदावाध्या मद जो गुनातीत प्रकरने तेजा आर्था हाई गुनातीत मजे काये शरीर शर्राचा पधतिने काम करता आण जो गुनातित आस्तनारा महात्मास्तो तो शिर्राच्या क्रेकडे प्रकृतिकडे लक्ष देतने। आनो बर्यात्रा जाला पन साधू संत दखल घतने येचो भूल कारने प्रकृतिकर्म करते हात्यान्चा आंतकर्न आतला निश्चे यस्तों। लोकानी शिवे धिले ठीक है। लोका बुले ठीक है। आंतकर्न बैसकाना मोडे मानसी ची। मी प्रकृति नहीं है। गुना प्रामाने आने प्रारब्धा प्रामाने शरीर क्रिया करता। मी आत्मा है। सर्व व्यापिया है। सर्व भुतांतर आत्मा है। माला यहा काई प्रणाम होतने। ही ठाम बुद्ध्यास्ते तेचा नावे गुनातित। अने गुनातित आसले न समलोष्ट आश्मका अंजना है। सग्या गुष्टी सार्खे वाटता। यह वैद्यानी करन में तुमाला मागाशी संगितला हजार कुटी रुपय आसले का है। अने दोन भाकरी खायला आसले का है। प्रत्यक बनुष्याची क्रिया एक चै। फक्त एकादे खायला वेल नाइथ एकादे खायला वेलेथ। आने यह सगल जानून तो भक्ती करना रास्तौ। गुणाती सादूच उरन आपले सगले ना कलपन एक शाबदती ना है। एक पंद्रावेद्येची दुनतिन विशेष्थ संग्तो तुम्चा लक्षा दिल। आश्वत्त मनों जे संग्त लेला है। तेचो मूल कारणासा है साउसाराच स्वरूप एक सार्खनस्त। और श्वहा स्थ शब्दाचा अर्तराने। उद्या परियंत जो एक सार्खा रहात तेचनावे आश्वत्त। आपन बसलेला हत। तुम्ये अपले-पले जाहेत बसलेला हत। एक अगतासाने मध्यांतर। वतं तुना पुना यऽं भसता है, जागा बदलते, वात-वातर्ण बदलता। शरीर बदलते, परती खशनाला शरीर बदलना रहने। तुम्हें जोपलासला तरिशरातली पचन क्रिया चालू है तुम्हें आयुशे चालू है दिवस वाड़तो एक्षन वाड़तो है आयुशे कमी होते तुम्हें यह जो नावे प्रकृति नरूप मस्य है तथो उपलब है ते संसाराच जे स्वरूप नाइए तशापदतिने उपलब दोतो है घा वेधान्त शासराचा मोठा आत्मै मोठा आत्मै सतकर्मी रती वाड़ो सतकर्म कशल मनतात, पहली बैठक संता वोरो वर पाईचे, संता सवे वसता, खाने पिने सटी नहीं, योग ध्न्यानी पईचता, तुमचा शरीर योगाची साधना करना रासाव, और ध्न्यानाची हाव घेना रांता करना साव, योग ध्न्यानी पईचता, गुरु चरन उपा शिता वैराग्य सी एने ची सत्करमे अशेश अध्याने विरमें। एने ची सत्करमें। एने ची ची विस्वनों ना कब रगा। यह चा अतिरिक्त सत्करम शब्दाची दुसरी व्याख्याने। काय केल पाजे जिवना मदे संता सवे वसता। इपहले टपाये। परिवर्तन करूशक्त आणि वैराग्य जर तुम्चा जिवना मदे नसेल याच अध्याय मदे सुन्दर संगिले लेद। विरक्ती वाचो नी कही न्यानासी तगने नहीं। एक सांप्रदा है। कसा वेगले पद्धाती नी पहला जातो अपले वार्करी सांप्रदा है कले। याच वोव्या है पर सांप्रदा है जर बगाईच आसेल तक कसा बगाव लागेल। जगत गुरुत तको बढ़ा है मुर्ती मन्त वैराग्ये चा उत्तारे। आने ज्ञानो बढ़ा है ज्ञाने। ज्ञानो बढ़ा है ज्ञाने चक्रवर्ती तू तव ज्ञाना चीच मुर्ती। आने जगत गुरुत तको बढ़ा है वैराग्ये। संधती कशिये ते भगा, धर를ने करिये तो, अन्य सरल ज्ञानबराइचे धर्वरा मधे अन्षन करतो, उपवास करतो, ज्ञानबराइचे प्रात्तिभावी भुन। वो ह MOR सिय है विरक्ती वासो नी कही ज्यानासी तगने नहीं विरक्ती इशवय ज्यान प्राप्त होतने ज्यानोबराई तेला संतत की बावा तु bachelor खोर शुर किड़े चा ज्यानोबराई संतत धर्णी करेला तु Schul खोर उकिड़े चा अर्थ सरदर ज्ञाना कड़े गेला, तर ज्ञान वायराग्य कड़े पाठ उतो, संता, सवे, वसता, सरदर ज्ञान कदी प्राप्त हुनारने, वायराग्य तुम्चा जिवनामदे पाइजेच, मजे तुको बाला आशले शिवाय वारकरी संप्रदाय ची पूर्नता नाइच, है वाईशिष्ट है जिवना मदे आणि जर तुमी तिथे गेलाद तो तुको बारनी सांगितलल आईकल पाईजे असने कि तिथे गेलाद तुको बाराच आईकलन तुमी तुको बाराच प्रसाद जेताद तो तुको बाराच आईकत नेद विरक्ति आसले श्वाय ज्ञानाची प्राप्तिच होते हैं कुड़ी मांडला हाई विशे ज्ञानो बर्य मंतत देवनी मांडला है हे विचारों ने ठाई ठेवीले देवे आतो तुमची क्यापसिटी की ते आसलते तुमे ठरवा विरक्ति आवाचों ने कही ज्ञानासी तगने नाही हे विचारों ने ठाई ठेवीले देवे आने पंद्रावेज्जेची दुसरीय की विशेष्ट संगतो वैराग्य कोंत्याही मांचाची हिम्मत ने प्राप्त करेची वैराग्य हाँ भग्वांतानी दिलेला प्रसाद असतो मांचाची ताकत ने वैराग्यान होनेच हाँ कही दिवस त्याग करतिल चांगले वस्तो मिलेई परिंत मी आजे टीका करतो आशे ग्रही दरूना का तुमाला आपले परमार्थातल समस्ते मुनम बोलतो कही लोकल खुब चांगलेत किर्टनाचा पैसा घेतने अतिशे चांगलेत किर्टनाचा पैसा न घेता किर्टनाचा चांगलेत पन पासा वर्षणी किर्टनाला किती दितील दा अजार पाच अजार आई कि ने पन किर्टनाचा पैसा घेतनेत पना आख्या गावची उवर गली धालाग होते लक्षा देते तुम मले एक बाजु काई दुसरी बाजु काई थोड़ा पैसा नकोए तो मनुन त्यागे अर्थ लक्षा थोड़ा पैसा नकोए ही चालत अस देत महाराच वैराग्य हा भग्वन्ताचा प्रसादे वैराग्य सिध्धी देजे पसाय तया हे भग्वन्ताचा स्वताचा वाक्य योग्य कर्मकरत गिलाथ स्वेश्वे कर्मन निविरता साउसे धिमलबदे नरा योग्य कर्मकरत गिलाथ निश्काम कर्मकरत गिलाथ कश्टकरत गेलाद भग्वन ताला दाया येते तो वैराग्य देतू तुम्चे कड़ वैराग्य नहीं है तुम्ही त्याग करू शक्ता मगाशी सांगितल्या प्रामाने अहंकार फोगोवने सकी तुम्चे कड़ वैराग्य आसु शकत नहीं तुम्ही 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 तुम्ह आनित्य है विशय भोग आनित्य है तारुण्य आनित्य है मानपान आनित्य है जई जानिजे तै वैराग्य दवडिता पट तुमी जरी वैराग्या तत्याक्यला वैराग्य तुम्चे गड़ हाद जूट नेनार महराज आमचा स्विकार कर आमला मान द्या हिद न्यानो बरें कि दार ने कि अगत कि जाने कोंट गण तो मलसे जानी जाली जाली जे तरहें कि तरह स्य जाने स्वीर आजिय। दोन टपय संगिदे तुम्हाला वंआज्य पाईजे वंआराग्य साथी स्वेश्वे कर्बन्य supporter चांगलक कर्म पाईजे अनि सत कर्म करा हईच आσेल LET यह तीनस गुष्ठी संता सवे वसता संताला त्रास्वीला सव आगू नका संता ते संत तुम्हाला जवल घिजिल का नई हा मोठा आणि आउगड प्रश्ण संपुर्णा पन्नाष्ट केचे तुको बराईचे आभंगेतना देवालान संताला एकस प्रार्थना केलिले मजठ ठेवी पाई संताचे या शंत तुम्हाला जवलस करतने आणिजे जवल करता ते श्रिवन्त आस्तील न्यानी आस्तील वैराग्यावन आस्तील तेंची गरज आसेल हरिद्वार मध्याशे बरेश्य आश्रम एद बरका ता आश्रम चालो नरज कोनने मा काय करतात विद्धारती ठेवतात विद्धारती ठेवले की खुश लोके आतात पातात जाड़ोट होते संगती मिरते शिक्वाई जगाई ने त्यानाच यतने मालकला प्रदर्श मक्ती संत संगती नवे योग द्नाणी पैसता है योगाँच उत्तम पद्धती ने द्नाणास लपाईसे रता आनि द्नाणाच यहावासली पाईसे यजी दोन जोड गली यती पहले आद्धे पाशं चालताली योग आर्जुन यवडा सामन्यनित महराच। आर्जुनाची तपश्यरेजर वर्णन केले दा आंगार काटाईल पंचाग्नी तप उन्हालया मदे चार दिशेला चार आग्नी ठेवाईचा पेट्ता अनि पाच्वा आग्नी मंजी सूरिय खुब सुंदर वर्णन केले पंच पंचाग्नी तप पंचाग्नी पोर्व पश्यम दक्षिन उत्तर चार आग्नी ठेवाईचे ठरा विकांतर अनि वर्ण सूर्याचे ताप पाच्वा आग्नी एक पायरू भरावंद मंत्राचे जब कराईचे शक्के तुम्सा शग्लया लोकाचे एकस लग्षे आर्जुद महाराचे शक्के माराचे बोले इत पर ठीक है पन सैन्य सुड़ून देवाच आंगेकार करना हे वार करेल सुदा शक्के ने जर एक देला संकेतल ना महाराच किरतनाची तारीग द्या ने महाराच गिलीली ने एकाव नाधर सपाखिटे बगा तुम्साम्सा ने मितेला सां शब्द पाईशा साथी बदलतो सैन्य सोड़न सग्लात लामची बुष्टे अधिकार सुड़ून एका मिंटत मिश्चे बदलतो माराचे एका मिंटत मांसा बदलतो कसला परमारताले कसला योग ने कसला ज्ञानाची अपेक्षा लेले मनोन महात्वाची सूत्र जिद्यानिश्वरी अपेले शिकावते संताचा सानिध्यात वैराग्यानी विचार मजबुत होता जीवन मजबुत होता अणी सग्ली घटनाईते जया मदे आलेले मनोन संसाराया समस्ता जानिजेजे अनित्यता तई वैराग्या दवड़िता पाठी लागे और वारकरें साथी योड़स कर्म संगीते लेग सांगल्या मंसाचा सानिध्याम धे बसावा, शरीर निरोगी ठेवावा, ज्याना चे आपिक्षा करावी, हेजर तुम्माला कुछच सापडला नही कोंतास संत तुम्माला हा दर दिसला नही तो ज्यानेश्वरी हेज संते ओसा आभ्यास कर चाहिभू आपलेला जे द्नानीश्वर्चे तत नहासतील गुरुचर्ण उपासिता वैरागेसे यह नेची सत करमे अशेश ही अध्नान विरमे अशेश ही अध्नानाचा अउससुद्धा श्रिलक रहतनाइद योड़ वैभाव अपलेला द्नानीशवतन प्राप्थ पुड़ुचा विशय अपन उद्याच्या प्रवचना मदे पाहू। आरती हुईल।